भारत में एक प्रिचार चल रहा है बुद्ध धम या बुद्ध धर्म या बुद्ध का जो फिलोसफी है या जो बुद्ध का विचार है वो खत्रे में है ये वार्टसेप पे यूटूब पे तमाम लोग इस पे चर्चा कर रहे हैं कि बुद्ध धम या बुद्ध धर्म या बुद्ध का जो फिलोसफी या बुद्ध ने जो बताया वो खत्रे में है खत्रे में है खत्रे में नहीं है ये बात समझने की नहीं है पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि बेसिकली धम क्या है धर्म क्या है बुद्ध क्या है संसकारित भासा में जिसको बाद में धम से धर्म कहा गया वो प्राकर्टिक पाली भासा के अंदर बुद्ध के समय धम था यानि कि बुद्ध के समय आधा रह नहीं था तो इसको धम बोलते थे इसी प्राकर्टिक नियमों को बाद में जब आर्टिफिशल और फिजिकल या मैनमेड या मनुस्य के द्वारा बनाए नियमों में बदला गया तो इसको धर्म कहने लगे और इसको मजहब से और रिलिजियन से कंपेरिजन कहने लगे मजहब बिलकुल अलग चीज है क्योंकि वो अरब से आया हुआ है रिजियन बिलकुल अलग है क्योंकि वो यूरोप से आया हुआ है और धम बिलकुल अलग है जो प्राकर्टिक है जो भारत से आया हुआ है इसी धम का बाद में मिक्स करके धर्म कहा गया दरसल खतरा क्यों होता है किसी फिलोसफी को, किसी विचार को, किसी संत की बात को कहे हुए जो सबसे पुराने संत हैं और जो सबसे जाने माने दुनिया के इंदर विस्व गुरू कहलाए जाते हैं अकेले विस्व गुरू है क्योंकि पूरा विस्व उनको मानता है प्राकर्तिक नियम होने दिये उनको जो समय सिद्धत गौतम थे बाद में जब उनको बोधी प्राप्त हो गई और धम प्राप्त हो गया तो वो बुद्ध कहलाए बुद्ध की जो फिलोसफी और जो विचार है वो नेचर से निकल के आए प्राकर्ति से निकल के आए इसलिए वो प्राकर्तिक विचार है उन्होंने उनको ढूंडा बनाया नहीं उन्होंने उनको जाना उन्होंने उनको अनुभव किया तब बताया यानि वो प्राकर्ति में पहले से विद्धमान थे अभी भी हैं इसलिए डिस्कवर उनोंने किया, उनके नाम से जाना जाता है, उनका नाम ना भी लें, तो भी नीचर में वो गुर्ण विद्वान है, समय समय पे संत उनी गुर्णों को बताते रहते हैं, बुद्ध ने सम्यक्सम बताए, पूरे बताए, इसलिए सम्यक्सम बुद्ध बताय जाते हैं, उसी मैंसे बाकी संथ पूर्षों की विचार भी आते जाते रहते हैं, क्योंकि वो 26 साल पुराने हैं, इसलिए सबसे पुरानी मानता उनकी है, क्योंकि बहुत पहले उन्होंने मनुस्य के कल्यान की ये नियम बताए, तो वो खत्रे में कैसे आगे, इतने अच्छे नियम इतना अच्छा सिस्टम जिससे सम्रट असोक यानि के जो राष्ट के रठ के जो सम्ता के वहाग थे, सम्रट असोक थे, महान थे, बड़े थे, जिन्होंने महा भारत रचा, महा भारत बनाया, महा मतलब बड़ा, जैसे महा कहते हैं, महान है, तो इसका मतलब है, ऐसा म महा भारत बनाया उसके रच्यता वहीं है उन्होंने ही धम को प्राकर्तिक नियमों को अंगिकार किया और पूरी दुनिया में फिलाने का सर्य उनको जाता है बाद के राजाओंने भी ये काम किया है तो इतना सारा क्योंकि सम्राट असुक के समय जो GDP थी बताते हैं 23, 24, 26 परस तो इतनी अच्छा विचार, इतनी अच्छी फिलॉस corazón को खत्रा कैसे हो गया और वो खत्म कैसे हो गया हो खत्रा तो बहुत छोटा सा सद्ध है कि धम को खत्रा है, दरसल वो तो खत्म ही हो चुकी, अगर कोई अंग्रेज कहां नहीं आये होते या अगर वो असो की सलालेक वग अच्छी बात है क्योंकि खता नहीं माना चाहिए काम करें और जो लोग ये मानते हैं कि बुद्ध धिरमको सथे खत्रा पर जादा के और जादा काम करें जो व्यत्ति ड्रैंगों में बैठा हुआ है, वाट्सेप चला रहा है, यूटूब चला रहा है, फेस्वूक चला रहा है, वो सिर्फ बाते बना रहा है, उसे पता नहीं खत्रा क्या होता है, क्या है क्या इसका मेजरमेंट है क्या इसकेल है कि खत्रा है या नहीं या खतम हो चुका है। बनो या बुद्धिष्ट कहलाओ बाद की लोगों ने अपने सुविधा के नुसार ये शब्द बनाए बुद्ध का ही संसकार्ट सब्द है क्योंकि दो मात्राएं पाली गंदर नहीं होती इसलिए बुद्ध के साहिते में बुद्ध ने धम्मिक लोग बनाये थे सारे लगभग समिलर एक समनांतर जो चीज़े चल रही हैं या उसके कंपनिशन में चीज़े चल रही हैं उसके हिसाब से कहा जाता है कि बुद्धिष्ट को इस सब्द नही है तो खत्रा कैसे है, खत्रा ऐसे है कि उस समय जब पूरा महा भारत बुद्ध की फ्लोसफिय को मानता था तो आज compare करें कि अभी कितने लोग उस फ्लोसफिय के चल रहे हैं अगर कम चल रहे हैं, बहुत जरासी रहे गए हैं, तो खत्रा है लगबत खत्म हो चुका है और अगर उस से ज़ादा हो गए हैं, पूरी दुनिया की बात नहीं कर रहे हैं, भारत की बात कर रहे हैं, महा भारत की बात कर रहे हैं तो खत्रा है क्योंकि खत्म किया है, खत्रा मतलब जो खत्म का दे वो खत्रा हो गया अगर उसके प्रचारक यानि कि उस फिलोस्पी की प्रटिस्क करने वाले उसको बताने वाले उसको पढ़ाने वाले टीचर अगर संख्या में बहुत कम रह गए हैं और पहले के मुकावले तो खतम हो चों के हैं खत्रा है अगर वो इस्थल जिन इस्थलों पे ये एजूकेसन पढ़ाय जाती है ये विचार दिया जाता है ये सिक्षा दी जाती है ये फिलोस्पी बढ़ाय जाती है जो सम्ता करोना मैत्री और भाईचारे की है अगर वो सारे के सारे धम के स्थल या धम की साला या धरमशाला बोलें आज के समय क्योंकि जो धरमशाला है ये तो संस्कारित वर्ड है और धमशाला प्योर वर्ड है जहां रमन करे राम हो गया और जहां आराम करे या रमन करे आराम अलग सब्ध है उसी से राम बना हुआ है आराम और राम ही किया इसका मतलब रमन करने वादा तो वो जो धमगी साला हैं जो धरमशाला हैं वो अभी कितनी रही या वो कहां चली गई कितनी टूड गई या कितनी लोगों ने उनको बदल दिया या कुछ अन्य लोगों ने नाम बदल कर उस पे अपना अधिपित्य अपना कबजा या अपने नाम से वो इस्थापित करनी या उनको बदल दिया कितने फोटो आते हैं फेस्बुक पे जगे जगे आता है कि ये बुद्ध का मूर्ती है, ये बुद्ध का मूर्ती है, ये बुद्ध का मूर्ती है, मगर बुद्ध का वहाँ पर विचार नहीं है, बुद्ध का नाम नहीं है, नाम वहाँ बदल दी गए हैं वो बुद्ध के ह मगर वो सारे के संस्काइट होने की वैसे नाम लोगों को थोड़े से अग्यान होगे तो समझ में आता है कि जब सारे के सारे धम शालाएं यानि धम की साला धर्म शालाएं अगर बदल दी गई हैं विहारा बदल दी गए हैं या कबजे में हैं या तूटते गए हैं तो धम खत्रे में है या खत्म हो चुका है या पतन हो चुका है या विनास कर दिया गया है समझ में आता है कोई राज्य इस विचार को कितना अपने अंदर समयता है यानि कि राज्य का विचार अगर ये विचार है जो बुद्ध का विचार है तो पता चलता है कि ये जो धम है ये खतम हुआ खतनाक है या नहीं है असोक के समय और असोक के बाद तक भी लगबग 700-800 साल तक हजार साल तक राज्यों के विचार बुद्ध की सिक्षों पर आधरित होते थे सम्ता, मैत्री, बंदुत पर भाई चारा लगबग 1000 साल तक ही चलते रहे और लोगों ने इस विचार को आगे पढ़ा के बुद्ध की विचार से देश का लोगों का कल्यान दिया और अभी लगबग 1947 से फिर जब सम्विधान बना है तो ये विचार दुबारा से आया है और जो पुरानी सिती है वो दोनों similar है एक सी है क्या सम्विधान की वो बात पुरे देश में लागू है या नहीं अगर लागू है और चल रही है प्रक्टिस हो रही है तो तो खत्रे में नहीं है बुद्ध का विचार और अगर सम्विधान की बात नहीं मानी जा रही है, सम्विधान अभी काम नहीं कर पा रहा है या सम्विधान को काम करने नहीं दिया जा रहा है या लोग सम्विधान की बात को नहीं मान रहे हैं तो फिर बुद्ध का विचार और धम खतरे में हैं, खतना के स्थिती में हैं, ये स्केल होते हैं कि कोई देश कितना तरक्की करता है प्राकरतिक स्थिती के अनुसार, क्योंकि भारत में जब भी तरक्की हुई है, बुद्ध के विचार से हुई है, महा भारत बना तो बुद् बर्मा चला गया तो फिर हमारा जो महा भारत है वो छोटा भारत होके रह गया उसके रचियता अगर समराठ सोग आज होते, समराठ सोग होते तो साध और भी बड़ा भार्ग मनते हम एरान से राथ की तरह पर जाते इधर हम उपर पूरे यूरेश शेक तरह पर जाते और नीचे भी हम इधर पर जाते तो साध भगवान बुद्ध की फिलोसफी से या भग जिनको मंदर बोलते हैं, मंदर जहां मन का दर्द दूर होता है, दुख दूर होता है, वो कितने अभी बुद्ध के नाम से हैं, कितना लोग उनको जानते हैं, कितना सुबह साम उनका नाम लेते हैं, कितना उनकी फिलोसफी को रिपीट करते हैं, कितना प्रेक्टिस करते है जो प्रचारक हैं यानि जो भिक्कु हैं मंग हैं जो नन हैं वो कितने बचे हैं उनको क्या करता है या उनको सुख सुविदा कैसी है और राज्य ने इस विचार पे अपना काम करता है या नहीं या उसका कोई और विचार है तो राज्य विचार करता है नहीं करता है तब क्या बार पिट भी रहे है और धम का काम करने वाले लोग क्योंकि भारत में जितने भी लोग धम की बात करते हैं या धम को अंगिगार करते हैं वो दरसल अपने पुराने 26 साल पुराने धम की पहचान करकर उसमें वापस आतें ताकि भारत की तर्की हो सके और भारत दुनिया बुद्ध का जो धम है या विचार है कैसे खत्रे में बुद्ध की जो भासा थी, उसको सारे के सारे लोग बोलते हैं, यानि बुद्ध ने जिस भासा में, भासा बुद्ध ने नहीं बनाई, भासा प्रकति ने बनाई है, प्रकति ने जो भासा बनाई है, पाली उसको आज नाम दिया गया है, जो पाली भासा है, पाली भासा पू वार UPSC में एकजाम देने से रोग दिया, लोग उने संगर्स किया, उसका कहीं पढ़ाया नहीं जाता, पढ़ने के लिए special कहना पड़ता है, यानि कि जैसे और भासा हैं, छित्री भासा हैं, या जो और ऐसी भासा हैं, जो संस्कारिद भासा हैं, उनको प्रमोट किया जा सकत तो मेरे को आठवी तक संस्कत पढ़ाई गई, संस्कत मुझे समझ में नहीं आती थी, बड़ी, क्योंकि संस्कारिद भासा है, मौडिफाइड है, बनाई गई भासा है, तो उसको समझ में बड़ा टाइम लगता था, मगर पाली, अब चुकि मैं पाली पढ़ता हूं, तो म बनी सब्सके सबाइड है, तो मेरे माँ कि सीखना, या उसको समझना बहुत जादा आसाँ है, तो पाली भासा जो है, जो सक्रिप्ट है, उसको उन्होंने बहुत तेजी से पिनमोट नहीं किया, इसका मतलब भो खत्रे में हैं, खत्रे में इसलिए है क्योंकि पाली अगर आ गुरू बन जाएगा व्यापार में भी और काब में भी और अपने नियमों में भी और अपना जो सदाचारे उसके हिसाब से भी जैसे पहले था और जैसे पहले यहाँ 23-23 महाविधाले थे उस समय के हिसाब से यहाँ एजूकन बढ़ जाए तो आप चिंतन करिए आप मनन करिए कि क्या आपका जो नियम है यानि कि जो बुद्ध का परसनलो है उसके लिए जो संगर्स कर रहे हैं लोग या जो बुद्ध गया के लिए संगर्स कर रहे हैं यानि कि भारत में बुद्ध का जो इस्थल है जरम इस्थल है और जहां बुद्ध ने अपना पूरा-पूरा ज्यान प्राप्त किया वो भी आज की डेट में लिबरेट यानि आजाद नहीं है जो यहां की उस फिलोस्पी को मानने वाले लोग है उनको नहीं है जो धम के जानने वाले लोग हैं या जो धम को मानने वाले लोग हैं उनको सुविधाय नहीं है सरकार की तरफ से उनने कोई सुविधाय नहीं मिलती और उनका प्रचार प्रसार बातों का रोक दिया जाता है उसके लिए बार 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 भारत के धम लिए, भारत के लोगों को भारत के अंदर ही परमिशन नहीं करते है एक बड़ी हजी सी गात है, दुनिया में जहां और मजब्गे या और रिलिजिन के लोग हैं, उनके साथ ऐसा नहीं होता है अगर भारत में भारत में पैदा हुए जो बुद्ध हम हैं जो विस्व गुरू हैं उनके किसी कामकाज के लिए यहां रिस्टिक्शन होती हैं अगर कोई आदमी अपने घर बापस आता है पचास या सो आदमी हम कहते हैं कि हम तो भारत की पुरानी पदती भारत की मूल पदती भारत की और्जिनल पदती में अपने घर बापस अना चायते हैं तो लोग कईवार उनके खिलाफ एफ आई यार भी दर्ज करा देते हैं जब वुद्ध की जो philosophy है, जो लिखी गई, वो mix कर दी जई और mix करने से वो बहुत ही ज़ादा खातमे की तरफ बढ़ गई और वो बहुत ज़ादा उसको नुक्सान हुआ, इसलिए धम खत्रे में है, धम इसलिए खत्रे में है, क्योंकि अगर आप उसका शोधन नहीं करेंगे, और उसको सुध नहीं करेंगे, जो धम की बाणी है, तो असुध चीज़ को अगर आप पढ़ाएंगे, तो धम फिर असुध हो जाएगा, और असुध धम ही भारत के अंदर रन का रहा है, चल रहा ह बड़े-बड़े जो महापुसें, जैसे जौक्टर अबेकर हैं, या जैसे, और भी जो बड़े महापुसें, उन्होंने उसका ध्धन किया है, और जो लोग अध्रन करते हैं, कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा असुध है, इसको मिक्स किया गया है, बहुत सारे सब्द ऐ तो एक ऐसा सुद्ध भी दिया हुआ है कि आप उनकी बात पर यकीन ना करें मैं जब चेक कर लें उसको क्यों ठीक है या नहीं है तो सारी बात अगर आप चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि भगवान गुद्ध की जो साहित्ते इतना बड़ा बड़ा चल रहा है वो बहुत ज़्यादा मिक्स है अब इस मिक्स को, इस मिस्रित को इस मिले हुए को, इस असुद्ध को सुद्ध करने काम थोड़ा सा मेहत वाला है, मुश्किल नहीं है क्योंकि आप इमानदारी से, संक्ता से करना से देखेंगे, तो आसानी से पालेंगे कि क्या रिजन है, क्या नहीं है मैं एक एक्जाम्पल आपको देता हूँ जैसे धमपद धमपद के अंदर बहुत सारी मिक्सिंग है धमपद के अंदर एक वर्ग है जिसको ब्रहमन वर्ग बोलते हैं, अब ब्रहमन सब्द पाली का नहीं है, आधारे पाली में नहीं होता है, ब्रहमन एक रंग को बोलते हैं, यानि कि वन को बोलते हैं, वन माले रंग होता है तो आप देखेंगे उसमें छित्रिय यानि कि छत्रिय यानि खत्य वग नहीं है उसके अंदर जो वैसे वग नहीं है उसके अंदर शुद्र का यानि शुद्र का वण नहीं है उसके अंदर भग्मान बुद्र का साक्य वण भी नहीं है अगर समर की बात करें तो समर वग भी भी नहीं है तो ऐसा नहीं हो सकता कि भगवान बुद्ध किसी वर्ण को या जाती को या कोई चीज को ऐसे को पिरमोट करें क्योंकि जाती तो उससे में होती नहीं थी, दो रंग हुआ करते थे, काले और सफेद तो भगवान गुद्ध समर वर्ग से आते थे, समर रंग से आते थे, काले रंग से आते थे तो वो अगर ब्रहमन वर्ग लिखेंगे या ब्रहमन का प्रसंसा करेंगे तो व्यक्ति का प्रसंसा हो गया और व्यक्ति का प्रसंसा तो उन्होंने कभी किया नहीं किसी वर्ण का किया नहीं वो तो यूनिवर्सल है तो साफ साफ दिखाए देता है क्योंकि अगर वो किसी व्यक्ति का प्रसंजा करेंगे तो बहुत लोग करेंगे फिर तो इतने सारे लोगे उसमें एक नारी वगी भी होना चाहिए उसके अंदर बुढ़ापेगा जो ऐसा वग है कि वही ब्रहमरा के बुढ़ा होता है या च्छत्रिय बुढ़ा होता है या वैसे बुढ़ा होता है तो होना चाहिए तो और उसके अंदर वग विचार नहीं है और वो बाद में जुड़े हुए है इससे इस प्रष्ट होता है कि उसमें मिक्सिंग करके बाद में एड किया गया है जोडा गया है उसको कौन फिल्टर करेगा कौन सुध करेगा कौन देखेगा ये भारत के लोगों को देखना चाहिए तो उससे उन्हें पता चलेगा फिर कुछ बात हैं उस साहित्ते में ऐसी ह जो कल्पनाओं पर आधारित हैं जिनका ना सर है ना पैर है वो सब बाद में जूड़ी गई है भगमान बुद ने पूरी जो फिलोस्पी बताई है वो मन की और मस्तिक्स की जीवन की और मिर्ट्यूं की और कारण की और उसके परणाम की बताई है सारा सारा उनका बेस परिणाम और कारण ये चलते रहते हैं, घूमते रहते हैं उस पर आधरिस सारी उनकी विचार है और वही सत्व है सारी दुनिया के साइंटिस्ट उसी को आज भी खोस्ते हैं आज भी देखते हैं तो फिर किसमें उसमें ऐसी ऐसी बातें जोड़ दी जो कल्पनाओं की और कल्पनाओं से परेकी भी है जो समझ से परेकी हैं आप अपना सर ढूंते रह जाएंगे आपको पल्य नहीं पड़ेगी अनंत आपको ऐसा लगेगा कि जैसे बुद्ध का जो फिलोस्पी है वो भी बाकी फिलोस्पी जैसा ही है अरे इसमें भी वही है उसमें भी वही है ये मुगालता ये गलत फैमी ये इलूजन ये भ्रम आपको हो जाएगा और आप धंग की तरफ से विमुख हो जाएगे बुद्धी जी भी होते हुए भी तो ये सारी चीजें उसको खतम करने के लिए उसको बदलने के लिए उसको खराब करने के लिए बहुत पहले से किनी लोगों ने डाली है अभी वो ठीक करनी है इसलिए जो लोग ये समझते हैं कि बुद्धधम खत्रे में नहीं है उनके लिए बहुत अच्छी बात है वो उसमे रहें, मानें करें मगर जो लोग ये समझते हैं कि बुद्धधम खत्रे में उनको जादा काम करना चाहिए ज्यादा लोगों से संपर करना चाहिए फिलोस्पी को अच्छी तरह समझना चाहिए साहित्तर को पढ़ना चाहिए उनको देखना चाहिए कि भारत में जो कवड़ो लोग धम को पहले मांते थे वो थोड़े से क्यों रहे गे भारत में जो इतने सारे धम की सालाइं थी वो कहां गायब हो गई है भारत में जो इतने सारे विस्विधा लेते धम के वो कहां चलेगे जो इतने सारे धम गुरु थे या धम मंग थे या भिकुणी थी या भिकुणी संग थे वो कहां चलेगे या धमकी बात करने पे लोग डरने क्यों लगे या क्यों आज धमकी बात को प्रचारित नहीं होने दिया जाता या क्यों आज भगवान बुद्ध की अस्थियां नेशनल म्यूजिम में रखी हुनी है दिल्ली के अंदर क्यों उनके उपर आज एक बहुत विशाल इंटरनेशनल लेविल का कोई विहार या कोई स्थूप या कोई थूप या कोई मॉनुमेंट राजधानी जैसे छेतर में क्यों नहीं बन रही है क्यों वहाँ परभी परई सड़ रही है क्या भगवान बुद्ध की जो अस्थिया या हड़ियां है जा जो रिलिक्स हैं उनकी सिर्फ इतनी हिमानेता है उस देश में जिस देश में वो पैदा हुए और पूरी दुनिया में छागे ऐसे विश्व गुरू की हड़ियां सिर्फ हम देखने भी नहीं रखेंगे वहाँ क्या उनसे प्रेणरा नहीं मिलेगी क्या उनसे विश्व द्याले नहीं बन सकता भगवान बुद्ध की अस्थियों से बहुत बड़ा काम भारक में हो सकता है पूरिज्म डवलप हो सकता है जिसमें कोड़ों डॉलर आ सकते हैं हर महिने के साब से तो इस संदर में इस बात को देखते हुए आप खुद फैसला की जिए कि भगवान बुद्ध का या धम की जो फिलोसफी है या धम का जो विचार है वो खतम हो चुका है निकल रहा है बहार या फिर दुआरा से खतम हो रहा है या डॉक्टर अंबेट करके 1956 के बाद में जो बहुत तेज से बढ़ना चाहिए था वो नहीं बलपा रहा है क्योंकि अगर कोई चीज बहुत तेज से बढ़नी है और वो अगर रुखो गई है तो किसी नहीं रोख दिया है क्योंकि 10 लाख लोगों ने अगर 1956 में धम दिक्षा नागपुर में ली है तो अगले साल कम सकम एक व्यक्ति को एक आदमी को धम के वारे में बताना चाहिए था तो वो 20 लाख हो जाती और उससे अगले साल वो 40 लाख हो जाती उससे अगले साल वो 1 करोड़ 60 लाख हो जाती इसके हिसाब से अगले दस साल के अंदर अंदर तक पूरे भारत में वो बात आ जानी चाहे थी मगर वो दस लाख के दस लाख जादा नहीं पड़ पाए सेंसस भी ये कहता है कि एक करोड से भी कम संख्या भारत में जो बुद्धिष्ट लोग है उनकी है कुछ बहुत पुराने हैं जिनका भावा साब से कोई लेना दरा नहीं है जैसे तरपुरा के अंदर है या जो महा यानी है जो लेहल लगदा के अंदर है या जो उपर की तरफ भूटान की तरफ जो नीमीचे है वहां की तरफ है ये कुछ परंपरागत हैं जिनको बरुआ वगरा बोलते हैं तो इनका बावा साब से कोई लेना दरन नहीं है इनका पूजा पाठ वाला ज्यादा काम चलता है इसलिए बावा साब भी करांती से अगर उनको हम अलग भी रखें तो यहां ये बात बहुत तेशे फैलनी चीए आप देखिए बावा साब में जो संस्थाएं बनाएं थी क्या वो संस्थाएं डवलप कर पाईं क्या उनको राजनीती से बचाय जा सका क्या वो बहुत तेजी से पूरे धम का प्रचार प्रचार कर पाईं क्या उनके अंदर कुंठा तो नहीं आ गई या उनको रोक तो न चाहिए उसका फायदा यह होगा कि हम भारत की GDP को पूरी दुनिया में फिर ले आएंगे और यहां हर आदमी को रोजगार, हर आदमी को काम मिलेगा, यहां फिर सब लोग पढ़ पाएंगे, सारी लोग यहां जैसे समराटा सुक के समय सभी लोग साच्छते पढ़ने, पढ़ होगा, इसलिए मेहनत करें, क्योंकि पूरी दुनिया आपका इतियाय कर रही है, पूरी दुनिया आपको इजद की निगा से देखती है, वो जब बुद्ध गया को देखती है, तो सर जुखा लेती है, कहती हमारे विस्व गुरू को यहां ग्यान मिला था, यह भारत की सब अभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है, आप अपने पोर्टल पर, अपने यूटूब पर, अपने फेस्बुक पर, या किसी भी जो भी एप है, उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर, टीम 22 से या फेस्बुक से, या मेरे पेज से, कही से भी कोई भी वीडियो ले स आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं, आप जैसे भी चाहें, टीम 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं, आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को gift करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं। धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना सभी देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है। अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है, तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बना कर आपको भेज देंगे। आप धम की सेवा में साहिक बने, धम आपको खूब लाब दाप देगा, धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब देंगे, यह दोनों इंटरचिन है, यही धम की प्राकरतिक नियम है, धन्यवाद. धम्मं सेनं गच्छामी, संगं सरेनं गच्छामी, संगं सेनं गच्छामी, धूतियंपी धम्मं सेनं गच्छामी, धम्मं सेनं गच्छामी, धम्मं सेनं गच्छामी, संगं सेनं गच्छामी, धन्यवाद. धम्मं सेनं गच्छामी, संगं सेनं गच्छामी, धन्यवाद.